Hello everyone, welcome back to our channel. दोस्तों GK GS Brahmastra batch में हम लोग आज से इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र स्टार्ट करने वाले हैं। आज इसकी पहली क्लास है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर हम लोग अर्थशास्त्र का परिचय, क्षेत्र, प्रकार पढ़ेंगे, नेशनल इनकम, राष्ट्रीय आय पढ़ेंगे, फाइनेंशियल मार्केट, इसके अंदर है आपका money, RBI, banking sector, share market, ये सब हम लोग कवर करेंगे। और साथ ही लास्ट में हम लोग विविध, तो इतने टॉपिक हम लोग इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं अर्थशास्त्र का परिचय। अर्थशास्त्र दो शब्दों से मिलकर बना है, अर्थ और शास्त्र। अर्थ का अर्थ होता है मनी, शास्त्र का अर्थ होता है स्टडी। तो मनी, स्टडी ऑफ मनी, धन का अध्ययन आपका क्या कहलाता है? अर्थशास्त्र कहलाता है। स्टडी ऑफ मनी आपका क्या कहलाता है? इकोनॉमिक्स कहलाता है। आपका सेंटर में कौन है? सेंटर में धन है और इसके चारों ओर इकोनॉमिक्स है, अर्थशास्त्र है। इसके चारों ओर अर्थशास्त्र घूमती है। सेंटर में आपका क्या है? धन है, मनी है। नेक्स्ट है आपका कौटिल्य। कौटिल्य की पुस्तक का नाम है अर्थशास्त्र, लेकिन यह मनी से, धन से रिलेटेड नहीं है, बल्कि यह राजनीतिक विज्ञान से संबंधित है। तो यह ध्यान रखिएगा, कौटिल्य की जो पुस्तक है, ग्रंथ है, ये किससे रिलेटेड है? राजनीतिक विज्ञान से संबंधित है। नेक्स्ट है आपका father of economics. Father of economics किसको कहा जाता है? एडम स्मिथ को कहा जाता है। इनकी पुस्तक आई थी सत्रह सौ छिहत्तर में, बहुत फेमस पुस्तक थी। इस पुस्तक का नाम है द वेल्थ ऑफ नेशन और इन्होंने कहा है अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है। तो अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, किसने कहा है? एडम स्मिथ ने कहा है। नेक्स्ट है आपका सैमुअल्सन। इन्होंने अर्थशास्त्र को साइंस ऑफ ग्रोथ, विकास का शास्त्र कहा है। विकास का शास्त्र किसने कहा है अर्थशास्त्र को? तो सैमुअल्सन ने कहा है। नेक्स्ट है आपका इकोनॉमिक्स के टाइप, टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक्स। ये दो प्रकार के होते हैं, माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स। माइक्रो को हिंदी में व्यष्टि अर्थशास्त्र और मैक्रो को समष्टि अर्थशास्त्र कहा जाता है। इसको आगे देखिए, माइक्रो सूक्ष्म, मैक्रो व्यापक। व्यक्तिगत आर्थिक इकाई मतलब एक उत्पादक एक उपभोक्ता, तो आपका क्या कहलाएगा? सूक्ष्म कहलाएगा, माइक्रो कहलाएगा। मांग आपूर्ति सिद्धांत इसके अंदर आता है, डिमांड सप्लाई सिद्धांत इसके अंदर आता है, कीमत सिद्धांत इसके अंदर आता है और इसको मानने वाले हैं एडम स्मिथ। नेक्स्ट है आपका मैक्रो, व्यापक, संपूर्ण अर्थव्यवस्था। समाज कल्याण के बारे में जब बात की जाती है तो व्यापक अर्थव्यवस्था होती है। आय रोजगार सिद्धांत इसके अंदर आता है, राष्ट्रीय आय इसके अंदर आता है और इसको मानने वाले हैं कीन्स। कीन्स की फेमस पुस्तक का नाम है जनरल थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट।
नेक्स्ट है आपका लॉ ऑफ डिमांड, मांग के नियम को देखिए, मांग का नियम क्या होता है। जैसे अब इस समय दीपावली आ रही है तो पटाखा जो है इसकी मांग बढ़ चुकी है, तो मांग बढ़ चुकी है मतलब डिमांड बढ़ी है, मांग बढ़ गई है, डिमांड बढ़ गई है, तो उसकी प्राइस भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। मांग बढ़ने पर कीमत बढ़ जाती है। अब देखिए यहाँ पर आपके पास पचास रुपये है और एक पेन की कीमत है पाँच रुपये, तो आप कितने पेन खरीदेंगे, दस पेन खरीदेंगे। अब आपके पास पचासी रुपये हैं और एक पेन की कीमत कितनी हो गई है, दस रुपये हो गई है। यहाँ पर एक पेन की कीमत पाँच रुपये थी, अब यहाँ पर एक पेन की कीमत कितनी हो गई है, दस रुपये हो गई है। तब आप, आप कितने पेन खरीदेंगे, पाँच पेन खरीदेंगे। अब यहाँ पर देखिए कीमत बढ़ने पर मांग में कमी आती है, कीमत बढ़ने पर मांग में कमी भी आ जाती है। प्राइस बढ़ गई, डिमांड में कमी आ गई, लेकिन इसके अपवाद भी हैं। देखिए अपवाद, प्रतिष्ठावान वस्तु, मूल्यवान वस्तु, एग्जाम्पल जैसे हीरा, एंटिक पेंटिंग। एंटिक का मतलब होता है पुरानी पेंटिंग, पुरानी वस्तु, पुरानी कार। कीमत बढ़ने पर मांग बढ़ती है। इन सब की अगर कीमत बढ़ रही है तो जो शौकीन लोग हैं, जो जो पैसों की कीमत, जिनके पास मतलब पैसों की, जिनके पास बहुत पैसे होते हैं, पैसों की कोई कीमत नहीं होती है, उन लोग को ये सब चीज़ें बहुत अच्छी लगती है। हीरा हुआ, पुरानी कार, पुरानी पेंटिंग, तो कीमत बढ़ने पर इसकी मांग बढ़ जाती है। तो ये इसके अपवाद हैं। कीमत बढ़ा, डिमांड इसकी बढ़ गई। नेक्स्ट है आपका गिफेन वस्तु, Giffen goods, non luxury goods. आय का बड़ा भाग इस पर खर्च होता है। देखिए जैसे पहली स्थिति है, ब्रेड और आइसक्रीम चाहिए। ब्रेड मतलब आपके पास कोई मतलब ब्रेड से जैसे पकौड़ी की दुकान या किसी मतलब संबंधित ब्रेड से कोई आपके पास कोई काम है ब्रेड से संबंधित, तो आपको ब्रेड तो चाहिए ही चाहिए और साथ ही में आपको आइसक्रीम भी चाहिए और आपके पास इनकम है सौ रुपये। हाँ, पहली स्थिति ये है। तो ब्रेड, अब आपके पास सौ रुपये है तो आपको पैसा दिया गया कि ब्रेड भी ले आओ और आइसक्रीम भी। तो एक जो पैकेट है ब्रेड का वो आता है दस रुपये में और आइसक्रीम का एक पैकेट पचास रुपये में आता है। तो आप लोग जो ब्रेड होगा तो पाँच पैकेट ब्रेड ले लेंगे और आइसक्रीम एक पैकेट लेंगे क्योंकि ये पचास रुपये का, तो टोटल हंड्रेड रुपये हो गया। अब प्राइस बढ़ गई, प्राइस बढ़ गई, अब इसकी डिमांड भी बढ़ेगी क्योंकि ब्रेड उसको चाहिए ही चाहिए। आइसक्रीम वो स्केप कर सकता है लेकिन ब्रेड उसको चाहिए ही चाहिए। ब्रेड की कीमत अब यहाँ पर एक पैकेट की हो गई पंद्रह रुपये और आइसक्रीम की कीमत अभी भी पचास रुपये है, तो वह किसको स्केप करेगा? आइसक्रीम को स्केप कर देगा, आइसक्रीम को नहीं लेगा। तो ब्रेड वह ले लेगा, एक पैकेट ज़्यादा ही ले लेगा, कहेगा कि अगले दिन वो यूज हो जाएगा क्योंकि ब्रेड का ही जब उसके पास कारोबार है तो वो अगले दिन भी यूज कर लेगा। तो देखिए ब्रेड की जो कीमत है एक पैकेट की वो होगी पंद्रह रुपये, तो कितने पैकेट ले लेगा? छः पैकेट ले लेगा। उसके नब्बे रुपये खर्च भी हो जाएंगे और आइसक्रीम को नहीं लेगा तो उससे दस रुपये बच भी जाएंगे।
तो ये अपवाद भी हैं, मतलब अगर प्राइस बढ़ती है तो डिमांड में कमी आती है, लेकिन कुछ ऐसी भी चीज़ें होती है कि प्राइस बढ़ने पर जो डिमांड है वो भी बढ़ जाती है। जैसे हम लोगों ने दो चीज़ें देखा यहाँ पर। नेक्स्ट है आपका अर्थव्यवस्था के क्षेत्र, सेक्टर। अर्थव्यवस्था के जो क्षेत्र है वो पांच प्रकार के हैं। प्राइमरी सेक्टर, प्राथमिक क्षेत्र, यहाँ पर जो उत्पादन होता है वो प्रकृति से प्राप्त होता है। एग्जाम्पल है कृषि, खनन, मत्स्य पालन, पशुपालन, कच्चा माल की प्राप्ति, ये सब किसके अंदर आएंगे? प्राथमिक क्षेत्र के अंदर आएंगे। यहाँ काम करते हैं, यहाँ पर जो काम करते हैं, जो प्राथमिक क्षेत्र में काम करते हैं उसको कहा जाता है red collar job. Red collar job कहा जाता है जो प्राथमिक क्षेत्र में काम करते हैं। अब यहाँ पर एक नोट भी लिखा है, वो ध्यान दीजिए। कृषि में पचास परसेंट से अधिक श्रम बल में संलग्न है, मतलब जो कृषि में है काम करते हैं लोग, वो पचास परसेंट लोग कृषि में लगे हैं, लेकिन कृषि का जीडीपी में योगदान केवल सत्रह परसेंट है। लेकिन कृषि का जीडीपी में योगदान कितना परसेंट है? सत्रह परसेंट है। नेक्स्ट है आपका, ये देखिए गेहूं, ये है आपका पूरा खेत और यहाँ पर गेहूं की खेती होती है। जो गेहूं की खेती है, एक आदमी पर्याप्त होता है गेहूं की खेती करने के लिए, लेकिन यहाँ पर पांच लोग, घर के जितने छोटे बड़े हैं सब पांचों लोग इस खेत इसमें लगे हुए हैं। और यहाँ पर जो आउटपुट होता है वो एक ही आदमी का आउटपुट होता है। तो ये क्या है? छिपी हुई बेरोजगारी है यहाँ पर। देखिए कृषि कार्य में आवश्यकता से अधिक व्यक्ति कार्य कर रहे हैं, कृषि कार्य में आवश्यकता से अधिक व्यक्ति कार्य कर रहे हैं, जिसे छिपी या प्रच्छन्न बेरोजगारी कहते हैं। आउटपुट एक ही आदमी का मिल रहा है और वहाँ पे ज़रूरत भी एक ही आदमी की है, लेकिन वहाँ पर काम कितने लोग करते हैं? घर के सारे सदस्य लगभग काम करने लगते हैं। नेक्स्ट है आपका सेकेंडरी सेक्टर, द्वितीयक जो क्षेत्र है इसको औद्योगिक क्षेत्र, इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहते हैं। अब जैसे खेत है, गेहूं का जो खेत है, अब इसमें हम लोग वैल्यू अगर ऐड कर देंगे, वहीं पे खेत है, वहीं पे कुछ दूरी पर फैक्ट्री लगा दिया जाए, वहाँ से ब्रेड, बिस्किट, बिस्कुट जो है उसका उत्पादन किया जाए, तो वो क्या हो गया, सेकेंडरी सेक्टर में चला जाएगा। उसमें अगर हम लोग ने थोड़ी भी वैल्यू ऐड कर दी तो किसमें चला जाएगा, सेकेंडरी सेक्टर में चले जाएगा। अब यहाँ गेहूँ है, गेहूँ का खेत है, अब यहाँ पर फैक्ट्री लग गई, फैक्ट्री में यह गया, ब्रेड बना, बिस्कुट बना, तो यह क्या है, ये द्वितीय क्षेत्र है। ब्रेड बिस्कुट बनना द्वितीय क्षेत्र है। खनन से लोहा प्राप्त हुआ, फैक्ट्री में गया, कार का निर्माण हो गया, ये क्या है, द्वितीय क्षेत्र है। खेत में गन्ना है, फैक्ट्री में गया, चीनी का निर्माण हो गया, द्वितीय क्षेत्र है। खेत में टमाटर है, फैक्ट्री में गया, सॉस बन गया, तो सॉस बनना, चीनी, कार, ये सब क्या है, द्वितीय क्षेत्र में चले गए। अब देखिए कच्चा माल, कच्चा माल हमको कहाँ से प्राप्त हो रहा है, प्राथमिक क्षेत्र से।
फिर जब वैल्यू का एडिशन कर रहे हैं, मूल्यवर्धन किया जा रहा है, तो वह किसमें चला जा रहा है? सेकेंडरी सेक्टर में चला जा रहा है। अब वैल्यू जब ऐड किया जाएगा, इसके लिए मशीन की ज़रूरत पड़ेगी और श्रमिक की ज़रूरत पड़ेगी। और श्रमिक भी दो प्रकार के होते हैं, कुशल श्रमिक और अकुशल श्रमिक। कुशल को स्किल्ड, अकुशल को नॉन स्किल्ड कहा जाता है। कुशल श्रमिक वो बताएगा कितना पानी डालना है, कितना आटा डालना है, कितना क्या डालना है। जो अकुशल होगा वो बस पैकेट होगा, कितने ब्रेड इसको पैक कर दो, वही करेगा। लेकिन आजकल अब वो मशीन भी ये काम करने लगी, अकुशल वाला जो काम है वो मशीन भी करने लग रही है। अब जो कुशल है वो बोलेगा इतने, इतना गहरा गड्ढा खोजो, अब वो जो अकुशल है वो बस गड्ढा खोद देगा, उसको ये नहीं कि हाँ इतना जाना, बस जो जितना बता रहेगा बस उतना खोल देगा। तो ये अकुशल आते हैं, इनको कहा जाता है ब्लू कॉलर जॉब, और जो कुशल होते हैं उनको कहा जाता है वाइट कॉलर जॉब। तो जो सेकेंडरी सेक्टर, इसमें ज़्यादा ज़रूरत किसकी पड़ती है? कुशल स्किल्ड लेबर की, मतलब ज़्यादा स्किल्ड जो श्रमिक है उनकी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। सेकेंडरी जो सेक्टर है इसमें आपका निर्माण, कंस्ट्रक्शन आता है, विनिर्माण आता है, मैन्युफैक्चरिंग। निर्माण जैसे घर का जो निर्माण होता है वो कंस्ट्रक्शन कहलाता है। कार का निर्माण मैन्युफैक्चरिंग कहलाता है, क्योंकि कार के जो पार्ट है वो अलग अलग जगह बनते हैं तो उसको मैन्युफैक्चरिंग कहते हैं। और जो घर का निर्माण है एक ही जगह होता है। इसके अंदर आपका गैस, जल, विद्युत आपूर्ति ये सब आता है। अब नेक्स्ट है आप तृतीयक क्षेत्र, टर्सरी सेक्टर, इसको सर्विस सेक्टर भी बोलते हैं। जो तृतीयक क्षेत्र है उसको सर्विस सेक्टर भी बोलते हैं। इसके अंदर परिवहन, बैंकिंग, हॉस्पिटल, शिक्षा, बीमा, भारत की जीडीपी, जो भारत की जीडीपी है सर्वाधिक योगदान किसका है? तृतीयक क्षेत्र का। फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा योगदान है जीडीपी का, जीडीपी में इनका तृतीयक क्षेत्र का। नेक्स्ट है आपका देखिए जो सेकंड सेक्टर है जिसको हम लोग इंडस्ट्रियल सेक्टर, औद्योगिक क्षेत्र कहते हैं, इस पर फोकस दिया जा रहा है। इस पर जब फोकस दिया जाएगा, जैसे कोई कार की कंपनी है, कार की कंपनी खोलने जा रही है तो उसको सबसे पहले किसकी आवश्यकता होगी? लैंड, भूमि की आवश्यकता होगी। अगर उसके पास भूमि है तो, तो अच्छी बात है, नहीं है तो वह उसको कीमत अदा करनी पड़ेगी। कीमत अदा करेगा तो जिसको कीमत अदा करेगा उसके पास भी पैसा, ठीक। अब भूमि मिल गई, उसके बाद उसको किसकी ज़रूरत पड़ेगी? श्रमिक की। श्रमिक की ज़रूरत पड़ेगी तो वह रोजगार देगा, एम्प्लॉयमेंट देगा। अब जहाँ पर कार बनेगा, अब कार अगर रोड पे चलेगा तो सरकार को क्या मिलेगा? टैक्स मिलेगा गवर्नमेंट को। अब जहाँ पर ये कार की कंपनी है उसके आसपास क्या खुलेंगे? ढाबे खुलेंगे, तो ढाबे से भी रोजगार मिलेगा। हम्म, उसके बाद कार जब चलेगी, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट को भी बढ़ावा मिलेगा। तो ये अगर एक मतलब सेकेंड कार की कंपनी खुलती है तो देखिए उससे कितने सारे चीज़ बढ़ रहे हैं। तो ये सेकेंडरी जो सेक्टर है, इंडस्ट्रियल सेक्टर, इस पर फोकस किया जा रहा है। इसीलिए made in India, make in India, Atmanirbhar Bharat पर फोकस किया जा रहा है, क्योंकि जो चाइना है वह इसी पर काम करता है, सेकेंडरी सेक्टर पर। अब भारत भी अब इस पर फोकस कर रहा है सेकेंडरी सेक्टर पर, कि आप लोग अपना खुद का मतलब कोई बिजनेस शुरू करिए, दूसरों को रोजगार दीजिए। तो इस पर ही फोकस इस समय चला चला मतलब चल रहा है made in India, make in India, Atmanirbhar Bharat पर। नेक्स्ट है आपका चतुर्थ सेक्टर। चतुर्थ सेक्टर या इसके अंदर अनुसंधान आता है, रिसर्च डेवलपमेंट आता है इसके अंदर। जो चतुर्थ सेक्टर है नॉलेज बेस्ड इंडस्ट्री है, वैज्ञानिक रिसर्च ये इसी के अंदर आते हैं। इसको वाइट कॉलर जॉब स्किल्ड, क्योंकि इसके अंदर सारे स्किल्ड ही होंगे तो इसको वाइट कॉलर जॉब भी कहते हैं, यहाँ पे जो काम करते हैं। नेक्स्ट है आपका पंचम क्षेत्र। पंचम क्षेत्र को पॉलिसी मेकर, नीति निर्माण क्षेत्र कहा जाता है। एमडी, सीईओ, गवर्नमेंट, ये सारे ही कहाँ पे रहेंगे? पंचम क्षेत्र में रहेंगे। इसको गोल्ड कॉलर जॉब कहा जाता है। फ्रेंड जिसको भी इसका पीडीएफ चाहिए आप लोग टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं at the rate just do it यार। अब देखिए उत्पादन, प्रोडक्शन। प्रोडक्शन दो तरह के होते हैं, वस्तु और सेवा का, गुड और सर्विस। क्या चाहिए उत्पादन के, मतलब साधन क्या चाहिए? तो उत्पादन के फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, तो चार प्रकार के साधन चाहिए उत्पादन के। जैसे आपको अगर टमाटर जो सॉस है इसकी फैक्ट्री लगानी है तो सबसे पहले तो आपको पूंजी चाहिए, कैपिटल चाहिए। पूंजी, इसके लिए आपको ब्याज देना पड़ेगा। अगर आपने कहीं बैंक से लिया तो उसको ब्याज देना पड़ेगा। श्रमिक चाहिए, लेबर चाहिए मजदूरी के लिए। भूमि चाहिए, लैंड चाहिए, संसाधन है, क्योंकि भूमि नहीं रहेगी तो कहाँ पर आप लोग सॉस की फैक्ट्री खोला जाएगा, तो इसके लिए लगान देना पड़ेगा। उद्यमिता, एंटरप्रेन्योरशिप, जोखिम लेने की क्षमता आपके अंदर हो कि हाँ कोई ज़रूरी नहीं कि फैक्ट्री लगाई और अच्छे से चली ही, जोखिम लेंगे तो ही तो प्रॉफिट। अगर आपने जोखिम ले लिया तो आपको क्या होगा, प्रॉफिट भी होगा। तो उत्पादन के जो फैक्टर होते हैं वो चार होते हैं, ब्याज, मजदूरी, लगान, प्रॉफिट, ये सारे। अब आगे हम लोग देखेंगे तो समझ में आएगा धीरे धीरे। अर्थव्यवस्था के प्रकार, types of economics. Base first है, पहला प्रकार है अन्य देशों के साथ व्यापार। अन्य देशों के साथ व्यापार में दो प्रकार के होते हैं, खुली अर्थव्यवस्था ओपन इकोनॉमिक्स और दूसरी है बंद अर्थव्यवस्था क्लोज इकोनॉमिक्स। खुली अर्थव्यवस्था यहाँ पर इंपोर्ट होता है, आयात होता है, मतलब अन्य देश से वस्तु का क्रय होता है, मतलब अन्य देश से जो वस्तु खरीदी जाती है वो कहलाता है आयात, और निर्यात होता है अन्य देश को वस्तु बेचना, विक्रय करना, तो निर्यात होता है। तो खुली अर्थव्यवस्था इस समय सारी देश है। आयात भी, क्योंकि कुछ देशों में कुछ चीज़ें हैं, कुछ देशों में कुछ चीज़ें हैं, तो दोनों हर देश एक दूसरे को आयात निर्यात कर रहा है। बंद अर्थव्यवस्था वर्तमान में किसी भी देश में नहीं है कि आयात भी नहीं हो रहा है, निर्यात भी नहीं हो रहा है। तो देखिए संसाधनों का वितरण सभी देशों में होने के कारण वर्तमान में सभी देश खुली अर्थव्यवस्था के अंदर हैं वर्तमान में। अब दूसरा है बेस सेकंड, संसाधनों का स्वामित्व के आधार पर। तो संसाधनों के स्वामित्व के आधार पर ओनरशिप रिसोर्सेस, इसके आधार पर तीन प्रकार की होती है अर्थव्यवस्था, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, समाजवादी अर्थव्यवस्था और तीसरी है मिश्रित अर्थव्यवस्था। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था स्वामित्व किसके पास होता है? निजी क्षेत्र के पास, प्राइवेट जो सेक्टर है इसके पास स्वामित्व होता है, इस पर इसके पास अधिकार होता है अपना। एग्जाम्पल है यूएसए, यूके। यहाँ पर सरकार की जो भूमिका है वो कम होती है। और इसके जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है इसके जनक कौन है? एडम स्मिथ हैं पूंजीवादी के जनक। अब समाजवादी जो अर्थव्यवस्था है स्वामित्व किसके पास होगी? समाजवादी मतलब सरकार के पास स्वामित्व होगी। इसके एग्जाम्पल उत्तर कोरिया। यहाँ की प्रेस को भी इजाज़त नहीं है कि वो अपने मतलब बिना इजाज़त के कहीं पे भी रिपोर्टिंग कर ले उत्तर कोरिया में। और पहले जो सोवियत संघ रूस था यूएसएसआर, अब तो टूट गया है, तो वो भी किसमें था? समाजवादी अर्थव्यवस्था में। और इसके जनक कौन है? कार्ल मार्क्स है, कार्ल मार्क्स। नेक्स्ट है आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था। स्वामित्व सरकार के पास भी रहती है और निजी क्षेत्र के पास, हम लोग बीच में रहते हैं। जो भारत है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। आवश्यकता अनुसार अगर जहाँ जरूरत पड़ती है सरकार आगे आता है और जहाँ जरूरत पड़ती है निजी क्षेत्र आगे आते हैं। तो एग्जाम्पल इसका है भारत और इसके जनक कौन है? कीन्स हैं इसके जनक। पूंजीवादी के पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था इसके जनक कौन है? एडम स्मिथ और इनकी फेमस पुस्तक है the wealth of nation. Samajwadi के जनक कौन है? कार्ल मार्क्स है और इसकी पुस्तक के नाम है the capital. मिश्रित अर्थव्यवस्था के जनक कौन है? कीन्स है और इनकी पुस्तक का नाम है general theory of employment. Next है आपका एम एडम जो स्मिथ है, इन्होंने जो राज्य है इसको हस्तक्षेप का सिद्धांत का है, मतलब राज्य हस्तक्षेप नहीं कर सकता इसमें, आ हस्तक्षेप का सिद्धांत का है। यहाँ पर मांग आपूर्ति सिद्धांत लगेगा, डिमांड सप्लाई वाला सिद्धांत लगेगा। डिमांड अधिक रहेगी तो प्राइस अधिक हो जाएगी, प्राइस अधिक होगी तो डिमांड कम हो जाएगी। यहाँ पर प्रतिस्पर्धा की क्या है? प्रतिस्पर्धा अधिक है और यहाँ पर उद्देश्य क्या है? अधिकतम लाभ, अधिकतम जितना लाभ कर निकालने। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उद्देश्य क्या है? अधिकतम लाभ। और यहाँ पर प्रतिस्पर्धा बहुत अधिक होती है। अब समाजवादी देखिए, संसाधनों का समान वितरण। अब सरकार यहाँ पर कर रही है तो संसाधनों का समान वितरण करेगी। यहाँ पर प्रतिस्पर्धा नहीं है, यहाँ पर प्रतिस्पर्धा नहीं है, सरकार का एकाधिकार है और उद्देश्य क्या है? अधिकतम कल्याण, मतलब लोगों का अधिकतम कल्याण हो सके, ये समाजवादी अर्थव्यवस्था का उद्देश्य है। उन्नीस सौ सत्रह की रूस की क्रांति हुई थी, उसके बाद समाजवादी जो अर्थव्यवस्था वो सामने आती है। नेक्स्ट है आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था। एग्जाम्पल है परमाणु, मतलब यहाँ मिश्रित अर्थव्यवस्था पे कहीं पर सरकार का मतलब अधिकार है तो कहीं पर निजी कंपनी। जो परमाणु ऊर्जा है, परमाणु ऊर्जा इस पर किसका अधिकार है? सरकार का। बस परिवहन, बस जो बस है परिवहन है, यहाँ पर किसका अधिकार है? निजी क्षेत्र का भी अधिकार है और सरकार का। जहाँ पर आवश्यकता पड़ती है वहाँ पर कहीं पर सरकार का अधिकार है तो कहीं पर निजी क्षेत्र का। आर्थिक नियोजन, इकोनॉमिक प्लानिंग के आधार पर मिश्रित अर्थव्यवस्था चलती है। नेक्स्ट है आपका अब देखते हैं तीसरा बेस, विकास के आधार पर। विकास के आधार पर अर्थव्यवस्था तीन प्रकार की होती है, विकसित अर्थव्यवस्था, विकासशील अर्थव्यवस्था और अल्प विकसित अर्थव्यवस्था। विकसित डेवलप्ड, विकासशील डेवलपिंग, अल्प विकसित लीस्ट डेवलप। अब अब देखिए इसके चार आधार है। जो विकास के आधार है उसके आधार पर अर्थव्यवस्था को बांटने के लिए चार आधार है, औद्योगिकरण, तकनीक, आधारभूत संरचना, प्रति व्यक्ति आय। अब विकसित अर्थव्यवस्था देखिए, औद्योगिकरण हो चुका है यहाँ पर, तकनीक बहुत हाई है, आधारभूत संरचना यहाँ पर वो भी हाई है, वेस्ट है, प्रति व्यक्ति आय वो भी हाई है। अब प्रति व्यक्ति आय क्या होता है? राष्ट्रीय आय में देश की कुल जनसंख्या का भागफल, मतलब भाग दे दिया जाए तो जो मतलब कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल आता है वही आपका प्रति व्यक्ति आय कहलाता है। अब राष्ट्रीय आय क्या है? एक वित्तीय वर्ष में एक राष्ट्र के द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का जो मूल्य होता है वो आपका राष्ट्रीय आय कहलाता है। ये सब हम लोग आगे भी पढ़ेंगे राष्ट्रीय आय, क्योंकि एक अलग से चैप्टर है तो उसको भी हम लोग जब कवर करेंगे तो आपको एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो ये विकसित होते हैं, औद्योगिकरण भी हो चुका है, तकनीक भी हाई है, आधारभूत संरचना भी हाई है और प्रति व्यक्ति आय भी हाई है। एग्जाम्पल है यूरोप महाद्वीप के देश अधिकतम हो इसके अंदर आते हैं और यूएसए है आपका। नेक्स्ट है आपका विकासशील। विकासशील को उभरती हुई अर्थव्यवस्था कहा जाता है, डेवलपिंग कंट्री। औद्योगिकरण चल रहा है, तकनीक यहाँ पर मीडियम है, आधारभूत संरचना वो भी मीडियम है और प्रति व्यक्ति आय वो भी मीडियम है, मध्यम है। एग्जाम्पल है जैसे BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये सब इसके अंदर आते हैं। नेक्स्ट है आपका अल्प विकसित लीस्ट डेवलपमेंट। औद्योगिकरण अभी शुरू हुआ है, तकनीक लो है, आधारभूत संरचना वो भी लो है, मतलब निम्न वर्ग का है, निम्न है, प्रति व्यक्ति आय निम्न है। एग्जाम्पल है अफ्रीका महाद्वीप के जो अधिकांश देश है वो इसके अल्प विकसित के अंदर आते हैं। अब देखिए निष्कर्ष, निष्कर्ष क्या निकलता है? निष्कर्ष भारत, भारत के बारे में देखिए, भारत का निष्कर्ष क्या निकलता है? भारत कैसी अर्थव्यवस्था है? खुली अर्थव्यवस्था है, मिश्रित अर्थव्यवस्था है, विकासशील अर्थव्यवस्था है, उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, थर्ड वर्ल्ड कंट्री है। तो भारत कैसी? खुली, मिश्रित, विकासशील, उभरती हुई अर्थव्यवस्था है। और विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कौन है? भारत है। नेक्स्ट है आपका नोट, विश्व बैंक के अनुसार भारत लोअर मिडिल इकोनॉमी है। एक जुलाई 2023 का आंकड़ा है, मतलब एक जुलाई 2023 को विश्व बैंक ने एक आंकड़ा जारी किया है। इसमें लो इनकम कंट्री, जहां प्रति व्यक्ति आय 1135 डॉलर से कम है, वो किसमें आएगी? लो इनकम कंट्री में आएगी। और लोअर मिडिल कंट्री, इसमें अगर इनकम 1135 से अधिक और चार हज़ार चार सौ पैंसठ इसके अंदर है, मतलब इसके बीच में है, तो वो क्या कहलाती है? लोअर मिडिल कंट्री कहलाती है। और भारत का इस, इसी के बीच में है, एक ग्यारह सौ पैंतीस डॉलर और चौवालीस सौ पैंसठ डॉलर के बीच में भारत है, तो भारत लोअर मिडिल कंट्री के अंदर है। अब देखिए आर्थिक वृद्धि क्या होता है और आर्थिक विकास क्या होता है। आर्थिक वृद्धि ग्रोथ और आर्थिक विकास डेवलपमेंट। देखिए केवल मात्रात्मक परिवर्तन आपका क्या कहलाता है? आर्थिक विकास। क्वांटिटेटिव चेंज जो होता है वो कहलाता है आर्थिक विकास। एग्जाम्पल है जीडीपी में सिक्स परसेंट की वृद्धि, जैसे होता है ना जीडीपी में सिक्स परसेंट की वृद्धि हुई, तो ये क्या है? आर्थिक वृद्धि है। इसको मापने की बेस्ट एग्जाम्पल है प्रति व्यक्ति आय। इसको मापने का बेस्ट एग्जाम्पल क्या है? प्रति व्यक्ति आय। अब राष्ट्र की आय में देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल आता है वो क्या कहलाता है? पर कैपिटल इनकम कहलाता है, वही है प्रति व्यक्ति आय। नेक्स्ट है आपका आर्थिक विकास डेवलपमेंट। यह मात्रात्मक भी है और गुणात्मक भी है। हाँ, ये आपका एग्जाम्पल है शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण आदि में जो विकास होता है वो सब आर्थिक विकास है। जीवन की गुणवत्ता को सुधारना इसका काम है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है H D I, human development index जो है एच डी I, इसका बेस्ट मापन है। अब ये देखिए एक फिगर के माध्यम से बताया गया है, ये है मात्रात्मक परिवर्तन और यहाँ पर है गुणात्मक परिवर्तन। अब इसके बीच में ये सब अंदर है और इसके बीच में क्या है? मात्रात्मक परिवर्तन क्या है? ग्रोथ है। और ये देखिए ये जो बाहर की है इसको कहा जाता है डेवलपमेंट, विकास। तो इसी विकास के अंदर क्या है? विकास के अंदर मात्रात्मक परिवर्तन भी है और गुणात्मक परिवर्तन भी है। क्वेश्चन देखिए तो समझ में आएगा। दोनों कथनों पर विचार कीजिए। कथन फर्स्ट है, आर्थिक विकास में आर्थिक वृद्धि शामिल है। आर्थिक विकास में आर्थिक वृद्धि शामिल है। और दूसरा क्वेश्चन है, आर्थिक वृद्धि में आर्थिक विकास शामिल है। फिगर देखिए, यह है आपका बाहर वाला आर्थिक विकास और ये है आर्थिक आपका वृद्धि। तो यहाँ कहा गया आर्थिक विकास, आर्थिक विकास में आर्थिक वृद्धि शामिल है, तो आर्थिक विकास में आर्थिक वृद्धि शामिल है, बिल्कुल सही। लेकिन आर्थिक वृद्धि, आर्थिक वृद्धि है तो क्या आर्थिक वृद्धि में आर्थिक विकास शामिल है? नहीं। तो आपका पहला वाला बिल्कुल सही है, पहला कथन। अब नेक्स्ट देखिए H D I, human development index, मानव विकास सूचकांक जारी करने वाली संस्था है यू एन डी पी, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। शुरुआत कब होती है? 1990 में, और इसका निर्माण अमर्त्य सेन और महबूब उल हक ने किया। अमर्त्य सेन भारतीय है और महबूब उल हक पाकिस्तान के हैं। अमर्त्य सेन इनको उन्नीस सौ अंठानवे में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला और अरब नोबेल पुरस्कार पाने वाले अर्थशास्त्र के ये पहले भारतीय बने, अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार पाने वाले। अब देखिए जो प्रति व्यक्ति आय है इसके तीन आधार हैं।
जीवन प्रत्याशा, साक्षरता, प्रति व्यक्ति आय। जीवन प्रत्याशा, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, साक्षरता, लिटरेसी, प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटल इनकम। तो ये तीन आधार होते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के। हम लोगों ने साक्षरता जान ही रहे हैं। जीवन प्रत्याशा क्या होती है? नवजात के जन्म के साथ ही औसत जीवन अवधि का निर्धारण जो होता है वो कहलाता है जीवन प्रत्याशा। प्रति व्यक्ति आय, अभी हम लोगों ने देखा कि राष्ट्रीय आय में देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल आता है वो आपका प्रति व्यक्ति आय कहलाता है। और राष्ट्रीय आय क्या होता है? एक वित्तीय वर्ष में एक राष्ट्र के द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को क्या कहते हैं? राष्ट्रीय आय कहते हैं। राष्ट्रीय आय का एक चैप्टर अलग से आएगा, इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग राष्ट्रीय आय के बारे में ही कवर करेंगे। तो ये होते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट के तीन आधार। अब देखिए स्कोर, इसका स्कोर भी होता है। अब यहाँ पर है जीरो और यहाँ पर एक है। जीरो सबसे ख़राब स्कोर होता है और एक बेस्ट स्कोर है। अब इसके बीच में भी कई मतलब वो है, यहाँ पर है जीरो दशमलव पाँच पाँच, यहाँ पर है जीरो दशमलव सात, ये है जीरो दशमलव आठ। ये वाला जो यहाँ से जीरो यहाँ से होता है, अगर इसके अंदर कोई देश है तो इसको निम्न लोएस्ट कहा जाता है। यहाँ से यहाँ के बीच में कोई है तो वह मध्यम है, और जीरो दशमलव सात से जीरो दशमलव आठ के बीच में तो वह उच्च है, और जीरो दशमलव आठ से एक के बीच में है तो वह अति उच्च है। नवीनतम जो एच डी आई अभी जारी हुई है सितंबर 2022 में, 2021-22 का यह था इंडेक्स और जारी हुआ है सितंबर 2022 में। इसका थीम है अनिश्चित समय अनुलझा जीवन, अनिश्चित समय अनुलझा जीवन। इसमें टॉप पहला स्थान किसका आया है? स्विट्जरलैंड का आया है पहला स्थान, स्विट्जरलैंड का। स्विट्जरलैंड का कौन सा स्थान आया है? पहला स्थान आया है। और इसकी जो स्कोर है कितनी है? जीरो दशमलव नौ छः दो परसेंट, सॉरी जीरो दशमलव नौ छः दो है। तो ये किस कैटेगरी में आता है? अति उच्च में आता है। देखिए अति उच्च में जीरो दशमलव आठ से एक के बीच में जो आएगा वो अति उच्च में आएगा। तो जो स्विट्जरलैंड है वो अति उच्च कंट्री है एच डी आई में। उसके बाद अंतिम स्थान किसका है? दक्षिण सूडान का है। साउथ सूडान का अंतिम स्थान है। इसकी रैंक है वन नाइन वन। अब पूछा जाए भारत की रैंक कितनी है तो भारत की रैंक है वन थ्री टू। भारत की रैंक है वन थ्री टू और इसका स्कोर है जीरो दशमलव छः तीन तीन। तो देखिए भारत किसमें आएगा? जीरो दशमलव सात है यहाँ पे और यहाँ जीरो दशमलव पाँच, तो भारत मध्यम में आएगा। तो भारत का स्कोर जो है वो मध्यम है। पिछले की तुलना में एक रैंक की गिरावट हुई है। भारत में जीवन प्रत्याशा कितना है? Sixty seven point two वर्ष, मतलब सिक्सटी सेवन वर्ष के होने मतलब उतनी जीवन प्रत्याशा है भारतीयों की जन्म से लेकर उतनी। और पर कैपिटल इनकम है छः हज़ार पाँच सौ नब्बे डॉलर पर कैपिटल इनकम। तो दोस्तों ये थे अर्थव्यवस्था का परिचय, क्षेत्र, उत्पादन। I hope आप सबको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग राष्ट्रीय आय देखेंगे, नेशनल इनकम देखेंगे। अगर आप लोग को ये क्लास अच्छी लगी हो, मैंने पूरी कोशिश की हो कि मैं आप लोगों को अच्छे से समझा पाऊँ। अगर अच्छे से आप लोगों को समझ में आया होगा तो please like, share and subscribe. Next video में हम लोग राष्ट्रीय आय कवर करेंगे। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।